आज हम पढ़ने जा रहे हैं मॉडल्स आप सभी ने बर्ब एडजेक्टो एडबर्ब पढ़े ही होंगे लेकिन आज हम पढ़ने जा रहे हैं मॉडल्स तो पहले हम जानते मॉडल्स होते क्या हैं मॉडल्स के माइने होता है मोड यानने मैनर जैसे कोई भी आप क्रिया कर रहे हैं कोई भी आगर आप एक्षन कर रहे हैं तो उस एक्षन का मोड क्या है मीनस अगर पर्मिशन दी जा रही है कि एडवाइस दी जा रही है कि और दिये जा रहा है जो भी आपको वर्क दिये जा तो आज हम पढ़ते ही मौडल्स होटे हैं, तो यह मौडल्स शुरू करने जा रहे हैं, सबसे पहले हम पढ़ते हैं, can model के बारे में can model की पहचान होती है जब हम किसी भी sentence में main बर्वी के साथ जब हम capacity show करना हो ability show करना हो या power show करना हो बहां हम can के use करते हैं इसका structure होता है subject plus can plus बर्वी का first form plus object इसकी पहचान होती है सकना सकता हूँ सकते हैं सकती है अगर आप कोई काम कर सकते हैं यह app में capacity है कोई भी काम हो सकता है यह capacity है तो इसमें हम can के use कर सकते हैं example I can do it मैं यह कर सकता हूँ you can do it आप यह कर सकते हैं I can speak English मैं English बोल सकता हूँ he can lift this box बहां यह box उठा सकता है यह थे positive sentence अब हम बढ़ते हैं negative sentence की तरफ negative sentence में हम सिर्फ not लगा देते हैं can के बाद यह पर direct can not लगाते हैं example you can't do it लिख सकते हैं यह you can not do it लिख सकते हैं I can not do it लिख सकते हैं यह फिर I can't do it लिख सकते हैं can you speak English क्या मैं English बोल सकता हूँ can he lift this box क्या यह box उठा सकता है अब हम बढ़ते हैं code model की तरफ code model के three rules होते हैं पहला rules है इसको हम can के past के दरा use करते हैं जैसे हमें अगर past की capacity बताना हो ability बताना हो यह past का power बताना हो जैसे मैं यह कर सकता था या मैं यह कर सका तो वहाँ पर हम could use करते हैं यह पहला rule है example I could do this when I was young I could lift this stone जब मैं young था तो मैं यह पत्थर उठा सकता था we could not come on time हम समय पर नहीं आ सके तो इस तरह किसे could का पहला rule हो जाता है अब हम second rule की तरफ बढ़ते हैं second rule में जब हम किसी से कोई polite request करते हैं तो वहाँ हम could का use कर सकते हैं जैसे could you lend me some money क्या आप मुझे कुछ पैसा दे सकते हैं could I use your books क्या मैं आपकी books use कर सकता हूं तो यह हुआ आपका polite request में इसके बाद हम बढ़ते हैं could have rule जो third है इसलिए हम could have use कर सकते हैं could have में verb का third form use करते हैं इसकी पहचान होती है सकता था सकते थे सकती थी subject plus could have plus v3 plus object example है you could have told me earlier तुम मुझे पहले बता सकते थे we could have won the match yesterday हम कल मैं जीश सकते थे तो यह होगया आपका good model अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और अगले model की तरफ बढ़ते हैं अब हम अगले model की तरफ बढ़ते हैं मे का मीनिंग भी सकना होता है इसको भी हम three तरह से use कर सकते हैं formal permission लेने में blessing लेने में present possibility लेने में पहला रूल है formal permission आपने अक्सर स्कूल में ये बोड़ा होगा मैं I come in sir क्या मैं अंदर आ सकता हूँ तो इसमें permission मांगते हैं तो may use कर सकते हैं जवाब में आपको yes you may come मिल सकता है या फिर yes you can come ये आपको जवाब मिल सकता है अगला question है कि may I ask you a question क्या मैं आपसे question कर सकता हूँ जब कभी भी आप किसी अपने से बड़े से कोई permission मांगते हैं तो हम may का use कर सकते हैं ये आपका पहला formal rule है दूसरा जो rule है ब्लेसिंग जब कभी भी हम किसी को bless करते हैं किसी को हम दुआएं देते हैं तो may का use करते हैं जैसे may you live long may God bless you God God तुम्हें bless करे, may God grant you success, God तुम्हें सफलता दे, may you live long दीरगायू हो इस तरीके से blessing दे सकते हैं और जो present possibility जो तीसरा rule है जो बड़तवान की संभावना है जब कोई संभावना रहती है जैसे कि आज बारिश हो सकती है तो it may rain today, it's five o'clock train may be late, पास तो बजगा है, train लेट हो स सकती है जहां भी संभावना है तक्रीवन 50% संभावना रहती है तो वहां पर आप may का use कर सकते हैं अब हम अग्ला जो model है उसकी तरफ बढ़ते हैं अगला model है वह है might might भी may का past होता है जहां में यूज कर रहे हैं अकर past tense में you तो ही नहीं सकती है, बहुत कम चांस है बरसाथ होने के 25% चांस है, तो हाँ हम माइट उसकते हैं, एक्जामपल, he might become, हो सकता है वो आए, the last of us has gone, so he might come now, आखरी बस तो चली गई है, हो सकता है वो आए, अभी, there are very few clouds, so it might rain, यहां बहुती कम बादल है आसमान में, हो सकता है कि बारिष हो, तो इस तरीके से आप might का use कर सकते हैं, हम इतने ही model पढ़ते हैं, यह part 1 है, part 2 में हम बाकी के models पढ़ेंगे, जैसे के should model है, must model है, यह सारे models हम next part में पढ़ेंगे, तब तक के लिए thank you, मिलते हैं next class में झाल